मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैलेंस है। तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास मेरे पास डिग्री है। केवल डिग्री ही काफ़ी नहीं है, अगर आपको अपने करियर में सक्सेसफुल होना है तो उसके लिए आपको चाहिए अच्छी इंग्लिश, कम्युनिकेशन स्किल्स और आपको प्रेजेंटेबल होना चाहिए। उसके लिए आप इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाएगा ताकि आपको सारे लेसन्स मिल जाएं। To learn English follow doctor English. दोस्तों अगर आपको has, have, had, will have, shall have, having, had कहाँ लगता है, अगर ये प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। Lesson number two. Hello everyone, welcome you in today's session and today is lesson number two. English grammar series 15-20 minutes की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। उसका लेसन नंबर वन अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। सभी स्टूडेंट्स ने इसको बहुत अप्रिशिएट किया है, सबने बहुत लाइक किया है और उनने बताया कि उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला है। अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखिएगा। By the way, thank you so much for liking this video and today we are going to start lesson number two. आज हम lesson 2 से शुरुआत करेंगे। आज हम सीखेंगे, हमने पहले मैंने सिखाया है टू बी, उसमें is am are was were be being been के यूसेजेस सिखाया है। मैं यहाँ पर आज सिखाने वाला हूँ to have. To have second number का लेसन है जो आपको कवर करना है। इसमें has, have, had, will, shall, having, had हम सारा डिटेल में समझने वाले हैं। ये वीडियो आपको लास्ट तक देखना है क्योंकि मैं एक एक चीज़ आपकी पूरी क्लियर कर दूंगा ये किस तरह से यूज़ होता है। Right, so let's get started. तो दोस्तों देखिए, आज हम सीख रहे हैं टू have verb. मैंने आपको शुरू में बताया था इंग्लिश में तीन प्राइमरी verb होती हैं, to be, to have and to do. आज हम सीख रहे हैं टू have. To have में प्रेजेंट, पास्ट और future, I N G form, third form, ये क्या होता है और किस तरह से काम करता है ये हम सीखेंगे और इसके क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, हैव कहाँ कहाँ कैसे काम करता है ये हम डिटेल में समझने वाले हैं। देखिए तो एक बार ध्यान से समझते हैं। इस verb का नाम है टू have verb. इसकी प्रेजेंट फॉर्म होती है हैव और हैज़, पास्ट फॉर्म होती है had और फ्यूचर फॉर्म में विल और शैल हैव लगता है, I N G form having और इसकी थर्ड फॉर्म होती है had. ये पूरी की पूरी टू हैव फैमिली है, राइट। अब देखिए ये समझते हैं कि इसका काम क्या होता है। The function of to have as a main verb. जब ये एज अ मेन verb काम करती है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है verb के अलग-अलग रोल होते हैं, इसके भी डबल रोल हैं। जब ये एज अ मेन verb काम करती है और एज अ helping verb भी काम करती है, और जब ये एज अ मेन verb काम करती है तो उसका बेसिक काम होता है पोजेशन या ओनरशिप बताना। क्या बताना? अधिकार बताना कि मेरे पास ये है, तुम्हारे पास ये है, मेरे पास मोबाइल है, तुम्हारे पास कार है। इस तरह के जो सेंटेंस बनते हैं वो इसकी मदद से बनता है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से देता हूँ। देखिए, जैसे मैंने बताया मेन verb का यूज़ प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर में समझते हैं। प्रेजेंट में मैंने बोला आई हैव अ बाइक, मेरे पास एक बाइक है। इसका मीनिंग क्या हुआ? मेरे पास एक बाइक है। पास्ट में आई had अ बाइसिकल, मेरे पास एक साइकिल थी। और फ्यूचर में मेरे पास एक साइकिल, मेरे पास एक कार होगी, I will have a car.
मेरे पास बाइक है, मेरे पास साइकिल थी, मेरे पास एक कार होगी। इस तरह की चीज़ बताने के लिए have, had, will have इसका यूज़ हो रहा है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। उसके पास एक कार है, he has a car. Singular subject होगा तो has लगेगा। He had a car, उसके पास एक कार थी, उसके पास कार एक होगी, he will have a car, right. तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ कैसे लगता है, आई वी यू दे के साथ कैसे लगता है, ये क्या बताता है, अधिकार बताता है, ये आपको समझ में आ गया। और थोड़ा डिटेल में समझते हैं ताकि आप इसको सही तरह से यूज़ कर पाएँ। देखिए, पहले तो I we you he she it they subjects हैं। इन सब्जेक्ट्स के साथ प्रेजेंट में कौन सा लगेगा, पास्ट में क्या लगेगा, फ्यूचर में क्या लगेगा, इसको समझते हैं। प्रेजेंट में होता है आई के साथ have, we के साथ have, you के साथ have, he singular subject है इसलिए उसके साथ has लगेगा, शी के साथ has, it के साथ has और they have, right. कुल मिला के है ही, she, it या कोई सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो उसके साथ आपको has लगाना है, बाकी आई, वी, यू, दे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आपको have लगाना है। कहाँ? प्रेजेंट में, राइट। पास्ट में जाओ तो कुछ नहीं है, सबके साथ had लगाना है, बहुत ही सिंपल है, सबके साथ had लगाना है। और जब आप फ्यूचर में जाओगे तो आपको सबके साथ will have लगाना है। spoken english में तो will have ही चलता है, grammar में जरूर आई और वी के साथ शैल का यूज होता है, पर spoken में तो will have चलने दीजिए, राइट। मेरे पास है I have, मेरे पास था I had, मेरे पास होगा आई शैल have, राइट। हमारे पास है we have, हमारे पास था we had, हमारे पास होगा वी शैल have. तुम्हारे पास है you have, तुम्हारे पास था you had, तुम्हारे पास होगा you will have, right. उसके पास है he has, he has, ध्यान दीजिए, उसके पास था he had, उसके पास होगा he will have, right. लड़की है कोई, उसके पास है she has, उसके पास था she had, उसके पास होगा she will have. कोई चीज़ है, कोई जानवर है, it has, उसके पास था it had, होगा it will have. बस इस तरह से ये प्रैक्टिस करना है, आपको समझना है। चलिए एक काम करता हूँ, मैं आपको और डिटेल में लेके चलता हूँ ताकि आप सिस्टमैटिकली नेगेटिव इंटरोगेटिव कैसे बनता है और किस तरह से प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में यूज होता है उसको समझते हैं। हम सिस्टमैटिक वाक्यों से समझते हैं, एफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और इंटरनेगेटिव। इन सेंटेंस के साथ प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में डिटेल में समझते हैं। तो दोस्तों देखिए, सकारात्मक वाक्य मतलब एफर्मेटिव वाक्य, नेगेटिव मीन्स नकारात्मक, इंटरोगेटिव मीन्स प्रश्नवाचक और इंटरनेगेटिव मीन्स नकारात्मक प्रश्न। देखिए ध्यान से समझिए, सकारात्मक क्या होता है या अफर्मेटिव क्या होता है, जिसमें आप बताते हैं कि कोई चीज़ है। नेगेटिव या नकारात्मक क्या होता है, कोई चीज़ नहीं है। जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, मैंने बोला कि मेरे पास टाइम है तो मैं बोलूँगा ये है सकारात्मक वाक्य, लेकिन मैंने बोला मेरे पास टाइम नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा, यह है नेगेटिव। क्वेश्चन में क्या होता है, मैं आपसे पूछूं क्या आपके पास टाइम है, तो ये हो गया इंटेरोगेटिव। और इंटेरोनेगेटिव में क्या होता है, ये नेगेटिव भी है और क्वेश्चन भी है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि आपके पास टाइम नहीं है, तो ये इंटेरोनेगेटिव कहलाएगा। सेंटेंस से समझते हैं और देखिए कैसे आगे बढ़ता है। इसमें क्या है, जैसे मैंने एक सेंटेंस लिया, मेरे पास एक कार है, है ना, तो इसमें पोजीशन भी बता रहे हैं, अधिकार भी बता रहे हैं कि मेरे पास है, तो उसके लिए आई के साथ हैव लगेगा और बन जाएगा sentence I have a car, मेरे पास एक कार है। अगर मैंने बोला हमारे पास एक कार है तो क्या होगा, हमारे के हिसाब से हमने वी लगा दिया, बाकी हैव यहाँ पे लग रहा है, we have a car means हमारे पास एक कार है। तुम्हारे पास एक कार है तो तुम्हारे के लिए यू लगा, बाकी हैव चल ही रहा है साथ में, पोजीशन बताने के लिए हैव लगता है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, राइट, अ कार, राइट, तुम्हारे पास एक कार है, उनके पास एक कार है, ज़्यादा लोग हैं, फ्यूचर है, फ्यूचर बोल रहा हूँ सॉरी, प्लूरल है, ज़्यादा लोग हैं, इसलिए यहाँ पर दे आ रहा है, राइट, और उसके साथ हैव लग रहा है, उनके पास एक कार है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ से थोड़ी सी स्टोरी चेंज होती है, है ना। यहाँ पे बात क्या है, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ उसके पास एक कार है, किसी एक व्यक्ति की बात हो रही है, किसी लड़के या किसी आदमी की बात हो रही है, तो वहाँ पे हमने ही लगाया और ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, प्लूरल नहीं है, सिंगुलर के साथ हम हैज़ लगाते हैं, राइट, इसलिए यहाँ पे हमने सेंटेंस लगाया he has a car, right. Next sentence लीजिए, she has a car, कोई लड़की है उसके पास है, she has a car. कोई चीज़ है या फिर नाम ले लिया, राहुल के पास एक कार है, राहुल के पास एक कार है, नाम लिया, सिंगुलर है, हैज़ लगेगा, राहुल हैज़ अ कार। और कोई चीज़ है, जैसे मैंने बोला ये, इसके पास एक जादुई शक्ति है, है ना, आपको पढ़ा रही है, इसके पास एक जादुई शक्ति है, इट चीज़ के लिए इट लगाते, कोई चीज़ होती तो इट लगता है, उसके साथ फिर हैज़ आएगा, it has a magical power. I hope I am clear. जब आई या प्लूरल सब्जेक्ट होगा तो उसके साथ आपको हैव लगाना है, ही she it कोई नाम कोई सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो उसके साथ आपको हैज़ लगाना है। पूरे सेंटेंस में ध्यान से देखिए क्या बताया जा रहा है, अधिकार, मेरे पास एक कार है, हमारे पास एक कार है, तुम्हारे पास है, उनके पास है, इसके पास है। अब इसको जल्दी जल्दी बोलिए मेरे साथ, कोशिश कीजिए, बोलिए I have a car, we have a car, you have a car, they have a car, he has a car, she has a car, Rahul has a car, it has a magic power, right. ऐसा प्रैक्टिस करना है घर पे। फिर से बोलिए I have a car, we have a car, you have a car, they have a car, he has a car, she has a car, Rahul has a car, it has a magical power, right. अपने मुंह को ट्रेनिंग देना पड़ेगी, बार बार बोल के होगा। चलिए नेगेटिव सेंटेंस समझते हैं। नेगेटिव में क्या होगा, नेगेटिव में मैंने बोला मेरे पास कार नहीं है, I do not have a car, right. अब देखिए डू नॉट कहाँ कहाँ लगेगा इसको समझिए। I do not have a car, we do not have a car, you do not have a car. Do not को शॉर्ट में बोलते हैं डोंट, राइट। एंड उनके पास कार नहीं, they don't have a car, means I और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आपको डू नॉट लगाकर नेगेटिव बनाना है, राइट। मेरे पास कार नहीं है, I don't have a car, हमारे पास नहीं, we don't have a car, तुम्हारे पास नहीं, you don't have a car, उनके पास नहीं, they don't have a car, इस तरह से बनेगा। लेकिन जब सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ डज लगेगा।
राइट? डू नहीं लगाना है। जो आपने रूल पहले कभी पढ़ा होगा कि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो डू में एस या ई एस लगता है, वही रूल यहाँ पे अप्लाई होता है। और डू में हमने ई एस लगा दिया तो डज हो गया, और जब डज हो गया तो फिर यहाँ पर हम हैव लगाएंगे, यहाँ has नहीं आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से समझना। यहाँ सिंगुलर सब्जेक्ट था तो has लगाया, लेकिन जब नेगेटिव बनाया तो यहाँ पे एक helping verb लगा दी डज, और जब डज लग गया है तो फिर यहाँ पे has नहीं हैव आएगा। ये ध्यान रखना है। He does not have a car, उसके पास कार नहीं है। कोई लड़की है उसके पास कार नहीं है, she doesn't have a car. Rahul के पास कार नहीं है, Rahul doesn't have a car. इसके पास मैजिकल पावर नहीं है, it doesn't have a magical power. Means singular subject के साथ डजंट, डज नॉट, और बाकी आई और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ डोंट, राइट? एक बार सेंटेंस बोलिए मेरे साथ, I don't have a car, we don't have a car, you don't have a car, they don't have a car, he doesn't have a car. बोलो, शांत रह के बोलना नहीं आता भाई, चुप रह के किसी को बोलना है क्या? बोलना पड़ेगा। मेरे साथ बोलिए, जल्दी बोलिए, come on. He doesn't have a car, she doesn't have a car, Rahul doesn't have a car, right? ऐसे प्रैक्टिस करना है, राइट? ओके, चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन कैसे करोगे? सिंपल, जो यहाँ पे डू डज लग रहा था ना नॉट के साथ, उसी डू डज को आगे ले लेना है बस आपको, और कुछ नहीं करना। जो सेंटेंस ये वाला था इसी में आपको डू डज लगाना है। डू मैं आपको बता ही चुका हूँ, आई और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ डू, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ डज। चलिए क्वेश्चन बनाइए, क्या मेरे पास कार है? Do I have a car. क्या हमारे पास एक कार है? Do we have a car. क्या तुम्हारे पास एक कार है? Do you have a car. क्या उनके पास एक कार है? Do they have a car, right? इस तरह से एक क्वेश्चन बन जाएगा। अब क्वेश्चन को क्वेश्चन टोन में बोला करो, क्या तुम्हारे पास है? Do you have a car. Feel आना चाहिए कि क्वेश्चन पूछ रहे हो, राइट? क्या उसके पास कार है? वही मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, सिंगुलर सब्जेक्ट है, डज लगेगा। और जब क्वेश्चन बनता है तो जो verb होती है, जो helping verb होती है, वो सब्जेक्ट के आगे आ जाती है। ध्यान से देखिए, सब में डू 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 हम आगे लेके आ गए, बाकी सब्जेक्ट वैसे ही है जैसा यहाँ पर चल रहा था, राइट? तो does he have a car, क्या उसके पास कार है? Does she have a car. क्या राहुल के पास कार है? Does Rahul have a car. इस तरह से आएगा। क्या इसके पास मैजिकल पावर है? Does it have a magical power, right? इस तरह से प्रैक्टिस करो गाइस। ये हो गया आपके नेगेटिव तक। आते हैं इंटेरोगेटिव। ये इंटेरोगेटिव पता है कहाँ लगता है? जब आप आश्चर्य में किसी से पूछ रहे हो, गुस्से में पूछ रहे हो, तो ऐसा लगेगा कि तुम्हारे पास, क्या मेरे पास कार नहीं है? या आश्चर्य से बोल रहे हो क्या मेरे पास कार नहीं है? ऐसा जब पूछ रहे हो तब इसका यूज होता है, don't I have a car, like that, right? क्या हमारे पास कार नहीं है? Don't we have a car. अरे तुम्हारे पास तो हमारे पास ही है भाई, क्या हमारे पास नहीं है क्या? ऐसी फीलिंग आनी चाहिए, right? Don't we have a car, right? क्या तुम्हारे पास कार नहीं है? Don't you have a car. क्या उनके पास कार नहीं है? Don't they have a car. अब सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा तो डजेंट। अब इसमें करना क्या है, जो इंटेरोगेटिव होता है ना, इसमें करते क्या है, डू नॉट कुछ उठा के आगे ले आते हैं, don't, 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 doesn't, doesn't आगे आ जाता है, बाकी क्वेश्चन जैसा है वैसा ही चलता है, right. I hope it's absolutely clear to you. ये पूरा हुआ हमारा प्रेजेंट tense में कैसे अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरनेगेटिव और नेगेटिव बनाते हैं। देखो, अगर मुझे पूरा विश्वास है कि आपको समझ में आ गया है और नहीं आया ना, आप मुझे नीचे कमेंट करेंगे और मैं उसका आंसर मैं आपको कमेंट में ज़रूर दूंगा, राइट। चलिए अब चलते हैं पास्ट tense की तरफ। दोस्तों, इसके पहले मैं पास्ट tense पे जाऊं, मुझे आपका अंडरस्टैंडिंग चेक करना है कि जो पढ़ा हो समझ में आएगा नहीं आया। चलो एक टेस्ट ले रहा हूँ, छोटा सा बताना मुझे। मेरे पास एक प्रश्न है, इसको english में कैसे बोलेंगे बताइए, कैसे बोलेंगे? मेरे पास एक प्रश्न है, मेरे पास अभी बताया, अधिकार बताने के लिए has have लगेगा, तो क्या I have a question, क्या बोलोगे? I have a question. चलो इसका आंसर दो। मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, कैसे बोलोगे? आई कमान, क्या लगाना है? I don't have time, I do not have time, short में बोलेंगे I don't have time. Next बताइए, नेक्स्ट बोलना है क्या तुम्हारे पास एक कार है, क्वेश्चन है, क्या करेंगे? Do does आगे आएगा ना। अब यहाँ पे सब्जेक्ट you है तो इसके हिसाब से डू आगे आएगा, do you have a car, right. और इस वाले का आंसर आप मुझे टाइप करके भेजो, सब लोग आंसर टाइप करके भेजो, क्या मेरे पास एक कार नहीं है, इसका आंसर आप मुझे टाइप करके भेजना है, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, ए, मैंने दिखा दिया, अरे ठीक है ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। पास्ट tense, पास्ट tense में क्या करना है, बहुत सिंपल है। अभी प्रेजेंट में हम लोग क्या कर रहे थे, has have, has have कर रहे थे। अब पास्ट में क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस has have की जगह बस had लगा दो, कुछ है ही नहीं करने के लिए। मेरे पास कार थी, I had a car, उनके पास, हमारे पास थी, we had a car, तुम्हारे पास थी, you had a car, उनके पास थी, they had a car, उसके पास थी, he had a car, she had, Rahul had, it had, सब में had लग जाएगा, पास्ट tense हो जाएगा। मेरे पास कार है, I have a car, मेरे पास कार थी, I had a car, understand. उसके पास कार है, he has a car, उसके पास कार है, he has a car, थी, he had a car. समझ में आया? सब में had लगा देना, पास्ट tense बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। जब आप नेगेटिव बनाओगे तो हम लोग प्रेजेंट tense में do does लगा रहे थे, राइट। यहाँ पे सबके साथ did not लगेगा, सबके साथ did not. मेरे पास कार नहीं थी, I didn't have a car, हमारे पास नहीं थी, we didn't have a car, तुम्हारे पास नहीं थी, you didn't have, they didn't have, उसके पास नहीं थी, उसके पास नहीं थी, राहुल के पास नहीं थी, कार नहीं थी किसी के पास, राइट। तो सब में did not. एक चीज़ ध्यान देना है, डिड के बाद had मत लगाना। बहुत सारे लोग ये मिस्टेक करते हैं, I didn't had time, ऐसा नहीं होता है, I didn't have time. जब आपने डिड लगा दिया ना, did ऑलरेडी पास्ट tense है, किसका पास्ट है? डू और डज, डू और डज का पास्ट है डिड। जब आपने ऑलरेडी डिड लगा दिया तो फिर यहाँ had नहीं आएगा, यहाँ have ही आएगा, इतना ध्यान देना है। Do does did.
Have ही आएगा, राइट। Do does did के बाद have ही आएगा, ध्यान देना है। डिड के बाद भी have लगाना है, ओके, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो। क्वेश्चन बनाओगे, क्वेश्चन बनाओगे तो सबके साथ डिड आगे ले आना। क्या मेरे पास कार थी, क्या आ, हमारे पास कार थी, क्या तुम्हारे पास कार थी, क्या उनके पास कार थी, क्या उसके पास कार थी, क्या आ, उसके पास कार थी, क्या राहुल के पास कार थी, क्या मेरे पास थी, did I have, क्या तुम्हारे पास थी, did you have, क्या उसके पास थी, did he have. इस तरह से प्रैक्टिस करना है। क्या मेरे पास नहीं थी तो क्या बोलोगे, डिडंट I have. क्या हमारे पास नहीं थी, डिडंट we have. क्या तुम्हारे पास नहीं थी, डिडंट you have. क्या उसके उनके पास नहीं थी, डिडंट they have. उसके पास, उसके पास, राहुल के पास, क्या उसके पास कार नहीं थी, डिडंट ही have car. इस तरह से आपको सेंटेंस प्रैक्टिस करना है। जोर जोर से बार बार बोलो मेरे साथ, है ना। कैसे बोलेंगे, I had a car, we had a car, you had a car, they had a car, he had a car, she had a car, it had a car, Rahul had a car, it had magical power. Come on, इसका नेगेटिव बनाओ। मैंने क्या, I didn't have car, you didn't have car, we didn't have car, he didn't have car. Question बनाओ, did you have a car, did I have a car, did he had a car, did he had नहीं, did he have a car, right. ये मिस्टेक नहीं करना है। Didn't I have a car, didn't we have a car, didn't you have a car, ऐसे बार बार बोलते जाना है, राइट। तब आएगी मजा भाई सीखने में। चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा, टेस्ट अंडरस्टैंडिंग। बताइए, मेरे पास टाइम था, क्या सेंटेंस बनेगा? सबके साथ had लगाना है, I had time. Next बताओ, मेरे पास टाइम नहीं था, नेगेटिव, नेगेटिव बनाओगे तो क्या लगाना है, I didn't have. Very good, I didn't. इसको डिडंट पढ़ो, डिडंट, डेंट नहीं होता, कई लोग डेंट बोलते हैं, डेंट नहीं, didn't. I didn't have time, right. क्या तुम्हारे पास टाइम था, क्या तुम्हारे पास टाइम था, did you have time, इसका आंसर होगा। और क्या तुम्हारे पास टाइम नहीं था, didn't you have time. Understand, ये हो गया। चलिए फ्यूचर पे चलते हैं। फ्यूचर में भी बहुत सिंपल है गाइस, कुछ नहीं करना है आपको। सबके साथ will have, will have, will have, will have, will have, सबके साथ बस have सबके साथ लगेगा, बस उसके साथ एक फ्यूचर इंडिकेटर जोड़ देना है। फ्यूचर का इंडिकेटर क्या होता है, विल, विल लगा दो, बन जाएगा फ्यूचर। मेरे पास कार होगी, I will have a car, हमारे पास होगी, we will have a car, तुम्हारे पास होगी, you will have a, उनके पास होगी, they will have a car, उसके पास होगी, he will have a car, उसके पास होगी, she will have, Rahul के पास होगी, राहुल will have a car. बस ऐसे तो बना है, will have, will have, will have होगा, ये इसका मीनिंग हो जाएगा। नेगेटिव बनाओगे तो क्या होगा, will not have. मेरे पास कार नहीं होगी, हमारे पास कार नहीं होगी, तुम्हारे पास नहीं होगी, उनके पास नहीं होगी, उसके पास नहीं होगी, सबके साथ will not ही लगाना है आपको। Will not को शॉर्ट में वोंट कहते हैं। क्या कहते हैं, वोंट। चलो प्रैक्टिस करो। I will not have a car, we will not have a car, you won't have a car, they won't have a car, he won't have a car, she won't have a car, Rahul won't have a car. अब जब क्वेश्चन बनाओगे तो विल को आगे ले लेना। बस एक चीज ध्यान रखना, जब बात आई और वी की होती है ना और फ्यूचर tense होता है तो क्वेश्चन में विल नहीं लगता, शैल लगता है। spoken english में भी Mind my words, spoken English में भी आई और वी के साथ क्वेश्चन जब बनाया जाएगा तो आपको शैल ही आगे लेना है। क्या मेरे पास कार होगी? Shall I have a car. क्या हमारे पास कार होगी? Shall we have a car, right. क्या तुम्हारे पास होगी? फिर आप सबके साथ विल चलने दो। क्या तुम्हारे पास होगी? क्या उनके पास होगी? क्या उसके पास होगी? क्या उसके पास होगी? क्या राहुल के पास होगी? क्या उनके पास कार होगी? Will you have. क्या तुम्हारे पास होगी? Will you have. क्या तुम्हारे उनके पास होगी? Will they have. क्या उसके पास होगी? Will he have. क्या राहुल के पास होगी? Will Rahul have. इस तरह से बनाना है। और जब एंटायर नेगेटिव बनाओगे तो क्या करना है, वही अभी जो बताया था, शैल नॉट का पा वो क्या हो जाता है, शैल नॉट का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो होता है shan't, shan't I have, shan't we have, इस तरह से बनाना, right. Won't you have, won't they have, won't you have. सबका स्क्रीनशॉट लेते जाओ। मैंने जितने भी चार्ट बनाए ना, ये आपके लिए ही बनाया है। स्क्रीनशॉट लेना है और समझना है बैठ के, और बढ़िया कॉपी में नोट्स बनाओ और बार बार बोल के प्रैक्टिस करो, ऐसे ही आता है, ऐसे ही सीखोगे, राइट। आप मुझे कमेंट करके भी पूछ रहे हो, राइट। चलिए आप थोड़ा सा और आगे चीज़ बताता हूँ, इस पहले इसकी अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। उसके पास एक अच्छी जॉब होगी, क्या बोलोगे? उसके पास एक अच्छी जॉब होगी, उसको आप बोलोगे आई, मेरे पास एक अच्छी जॉब है। यहाँ पे सेंटेंस है मेरे पास, तो क्या होगा? I will have a good job. तुम्हें कोई टेंशन नहीं होगा, कैसे बोलोगे? तुम्हें, यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है? तुम्हें, तो यू आएगा ना। You will not have any tension. Will not को शॉर्ट में बोलना यू वोंट, राइट। क्या बोलोगे? You won't have any tension. Next, क्या तुम्हारे पास टाइम होगा? अब क्वेश्चन है तो विल आगे आएगा, will you have a time, और सॉरी टाइम के बाद आ नहीं लगता, पहले नहीं लगता, will you have time, ऐसे होगा, will you have time. और क्या तुम्हारे पास टाइम नहीं होगा? Won't you have time. I hope it is absolutely clear, right? Practice, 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 practice will help you guys. Do practice a lot. कुछ और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। देखो मैंने बोला I have a car, ये British English में भी बोला जाता है और अमेरिकन में भी बोला जाता है, लेकिन British English वाले कुछ एक्स्ट्रा जोड़ते हैं, I have got a car, और इन दोनों का एक ही मीनिंग है, मेरे पास एक कार है, राइट। इसका एक मीनिंग और निकलता है, मुझे कार मिली है, हाँ ये मीनिंग भी निकल सकता है, लेकिन इसका ये मीनिंग भी है कि मेरे पास एक कार है, और British English में बहुत हो-, यूज़ होता है, ठीक। जब इसका क्या करोगे, नेगेटिव बनाओगे, तो ये दोनों में बोला जाता है I don't have a car, लेकिन जब इसका नेगेटिव बनता है जिसमें गॉट लगा है, तो उस केस में हैव के साथ नॉट लग जाता है। I haven't got a car, I haven't got a car मतलब मेरे पास कार नहीं है। Do you have a car, ये दोनों में चलता है British American English में, क्या तुम्हारे पास कार है। लेकिन British English वाले ये भी बोलते हैं have you got a car. अब इसका ये भी मीनिंग निकल सकता है क्या तुम्हें कोई कार मिली है, लेकिन इसका ये भी मीनिंग है कि क्या तुम्हारे पास कोई कार है। ब्रिटिशर्स ऐसा बोलते हैं, आपको दोनों पता होना चाहिए, इसलिए मैंने कहा आपको बता देता हूँ, राइट। नेक्स्ट देखिए, क्या तुम्हारे पास कार नहीं है, don't you have a car. क्या तुम्हारे पास कार नहीं, haven't you got a car.
तरीका ऐसा भी होता है। जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो पता है क्या होगा, यहाँ पे has लगा देना। जैसे बोलना है उसके पास कार है, he has got a car, नहीं है he hasn't got a car. क्या उसके पास कार है, has he got a car, क्या उसके पास कार नहीं, hasn't he got a car, इस तरह से बन जाएगा, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट देखिए, मैंने आपको पढ़ा है to have as a main verb. To have as a main verb बताती है क्या? To have as a main verb बताती है पोजीशन, अधिकार, और भी कई सारे मीनिंग है, मैं आपको आगे कभी समझाऊंगा। यहाँ पे मैंने बताया to have as a main verb क्या बताती है, अधिकार, ओनरशिप, पोजीशन। जब वो helping verb बन के आएगी ना, helping verb, तो वो परफेक्ट tense में यूज़ होती है, वो परफेक्ट कंटिन्यूस tense में यूज़ होती है, परफेक्ट tense में वो थर्ड फॉर्म के साथ यूज़ होती है। तो ध्यान देना, जब भी थर्ड फॉर्म के साथ has, have, had, will have आ जाए, मतलब मान लेना has, have, will have ये क्या है, helping verb है। यहाँ पे हमेशा ध्यान देना, मैंने पहले भी बताया था एक्शन verb हमेशा मेन verb होती है, तो ये has क्या कहलाएगी, helping verb. He has gone to college मतलब वो कॉलेज गया है। पास्ट करना है तो कुछ नहीं करना, verb की थर्ड फॉर्म की कोई tense नहीं होती, verb की थर्ड फॉर्म जो होती है ना उसका खुद का कोई tense नहीं होता, राइट। उसके साथ तो जो helping verb लगती है वो डिसाइड करती है कि tense कौन सा है। जैसे he has gone to college, तो गॉन यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तीनों जगह। लेकिन कैसे समझ में आ रहा है कि present past future? He has gone to college, ये प्रेजेंट हो गया, has have प्रेजेंट में लगता है। He had gone to college, वो कॉलेज गया था, पास्ट tense हो गया, जा चुका होगा, he will have gone to college. I hope I am clear. चलिए परफेक्ट कंटिन्यूअस में देखिए, he has been studying for 2 hours, 2 घंटे से पढ़ रहा है, स्टडिंग मेन verb है और ये दोनों यहाँ पे मिलके helping verb आ गई। 2 घंटे से पढ़ रहा है, 2 घंटे से पढ़ रहा था, he had been, 2 घंटे से पढ़ रहा होगा, he will have been. Same thing मैंने जो गॉन को बताई, थर्ड फॉर्म को लेके बताई कि जिसका थर्ड फॉर्म का कोई tense नहीं होता, ऐसी I N G verb का भी कोई tense नहीं होता, वो helping verb डिसाइड करेगी। ये has been है तो इसलिए प्रेजेंट है, ये had been है इसलिए पास्ट है, ये will have been है इसलिए फ्यूचर है। I hope guys it is absolutely clear to you. आपने इस लेसन को एंजॉय किया है, आपको has have पूरी तरह से क्लियर हो चुका है कि has have as a main verb कैसे काम करता है, एज अ helping verb कैसे काम करता है, और British English और अमेरिकन English में क्या डिफरेंस है। इसके साथ साथ आपने सेंटेंस के टाइप्स भी सीखे, अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और इंटरोनेगेटिव, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तीनों में, राइट। इतना सब कुछ आपने सीखा है। आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि आपको लेसन कैसा लगा। आपने फर्स्ट लेसन देख लिया है, सेकंड लेसन को भी ध्यान से पूरा देखिए, नोट्स बनाइए। कोई कंफ्यूजन है तो मैं हूँ ना, आपको मुझसे पूछना है और मैं आपके क्वेश्चन का जवाब दूंगा, right. I am waiting for your sentences, I am waiting for your comments, I am waiting for your queries, right. And keep connected, stay connected, stay tuned, keep learning. That's all for today. Have a nice time. Do take care of yourselves. Bye-bye.